हाँ सायम हुआ दोनों। साथियों, जैसा आपने देखा कि बकरी नीचे लेटकर चिल्ला रही है, आपने इसकी आवाज़ भी सुनी है। आखिर इसको क्या हुआ है और इसका हमने क्या ट्रीटमेंट किया है, कैसे डायग्नोसिस किया है, ये संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और एक लाइक भी अभी से कर दे। साथियों, ये देखिए इसके क्या Symptoms आ रहे हैं, यानी बकरी नीचे लेटकर अपने कभी-कभी अपने पैर को चला रही है, बैठने में असमर्थ है पूरी तरीके से, और यह चलने में फिरने में बिल्कुल ही मना कर रही, बिल्कुल चल नहीं पा रही। इसने खाना पीना बंद कर दिया है। तो आखिर हमने इसको डायग्नोसिस कैसे किया? यह केस था enterotoxemia का, यानी यह इसके शरीर में टॉक्सीमिया डेवलप हो गया है, जिसके कारण यह बकरी नीचे लेट गई है, इसने खाना पीना बंद कर दिया है। हम इसकी म्यूकस को देख रहे हैं कि इसकी म्यूकस कैसी, जैसे आपने म्यूकस देख ली, उसके बाद मैं इसके स्टोमक यानी इसके पेट को चेक कर रहा हूं कि आखिर पेट में कुछ है ऐसा जिसके कारण यह हुआ है। तो मैंने चेक किया पेट में, तो पेट में मुझे मिला कि मानो जो बकरी के आंतें हैं वह बड़ी हो गई हो, और जो आंतें हैं वह एक गुच्छे टाइप की हमें दिख रही है। जैसे मैं इसको महसूस कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं इसके पेट में स्वेलिंग है, यानी पेट में सूजन है, इन्फ्लामेशन है, ऐसा मुझे लग रहा है। और Symptoms में मैंने इसको देखा, बकरी पतले दस्त कर रही है। पतले दस्त में पशु अगर कभी बकरी चाहे पतले दस्त करे, अगर पतले दस्त में हमें ब्लड देखने को मिले, ब्लड के साथ साथ अगर बकरी की म्यूकस पूरी वाइट हो जाए, म्यूकस वाइट होने के बाद अगर बकरी नीचे बैठ जाए, पिछले पैर से खड़े होने में असमर्थ हो जाए, बकरी पैर चलाने लगे, बकरी पैर दर्द के लक्षण दिखाए और बकरी चिल्लाने लगे, तो समझ जाना कि यह केस enterotoxemia का है। और यह बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है बकरियों में कि जब कोई बकरी नीचे लेटकर पैर चलाने लगे तो समझ जाना कि यह enterotoxemia का केस है। इसमें यही लक्षण हमें देखने को मिलते हैं। जब आपको फील्ड में ऐसे केस देखने को मिले तो आप उनका जल्द से जल्द डायग्नोसिस पहले से कर लें, क्योंकि आप अगर डायग्नोसिस नहीं कर पाते हैं तो आप उसका फिर ट्रीटमेंट सही से नहीं कर पाएंगे और आप वहाँ पर फिर वो पशु मरने की कगार पर रहता है। आप वहाँ पर चाहे कितने भी ट्रीटमेंट कर लें लेकिन पशु ठीक नहीं होगा। यह खासकर छोटे पशुओं में, यानी जैसे बकरी, भेड़, शीप, गोट और जो अपने छोटे काफ रहते बफेलो के, इनमें भी हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। खास ये बड़े पशुओं में नहीं होता है।
बीमारी होती है तो गोट, शीप, भेड़ सब में होती है, लेकिन क्या है छोटे पशुओं में ज़्यादा इफेक्ट दिखाता है enterotoxemia. यह बड़े पशुओं में बिल्कुल नहीं होता है, होता है कभी कभी होता है, लेकिन इतना हमें फील्ड में कहीं देखने को नहीं मिलता है। हमें ज़्यादातर केस भेड़ में और बकरियों में ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। सिम्टम्स में भी हमें वहाँ पर पतले दस्त के साथ खून मिलेगा, फीवर मिलेगा, पशु नीचे लेट जाएगा, नीचे लेटकर बकरी पैर चलाने लगेगी, बकरी चिल्लाएगी, पेट दर्द के लक्षण हमें देखने को मिलते हैं। तो ये सारे जब आपको लक्षण देखने को मिले तो समझ जाना कि यह enterotoxemia यानी जिसको हम शॉर्ट भाषा में ईटी बोलते हैं, इसकी वैक्सीनेशन आती है। हमें इसकी वैक्सीनेशन की ओर ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वैक्सीनेशन से पशुओं में यह बीमारी नहीं होती है। इसके ट्रीटमेंट तो हमें यहाँ पर इसको एक वन ग्राम हमने इसको डीसीआर लगाया है। वन ग्राम डीसीआर लगाने के साथ साथ हमने इस बकरी को दो M L nimesulide and paracetamol injection लगाया है और इसके साथ हमने इसको टू एम एल एविल दिया है। हालांकि इसकी कंडीशन बहुत ख़राब है, यहाँ पर हमें फ्लूइड चढ़ाने की भी जरूरत है, लेकिन पशु मालिक ने बोला, हमने जब बताया उनको कि यह बीमारी में पशुओं की, बकरियों की ज़्यादातर मौत होती है, अगर आप दो दिन पहले इसका ट्रीटमेंट कराते तो ज़्यादा बेहतर रहता, लेकिन मना करने पर उन्होंने ड्रिप नहीं लगवाई, इसलिए हमने इसको केवल तीन इंजेक्शन दिए। हालांकि जब ऐसी कंडीशन जब किसी बकरी की हो जाए तो वहाँ पर हमें इलाज में बहुत ही सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि अब यह कुछ चंद मिनटों के और चंद घंटों की मेहमान रहेगी। पशु मालिक ने बताया कि यह बकरी पिछले दो दिन से बीमार है, लेकिन सही ट्रीटमेंट नहीं मिला और इलाज भी नहीं करवाया उन्होंने, इसी कारण इसकी यह हालत हुई और अब भी वह उन्होंने ड्रिप नहीं लगवाई, इसलिए हमने यहाँ पर केवल तीन इंजेक्शन का उपयोग किया है। तो साथियों इसका कोई सटीक ट्रीटमेंट नहीं है क्योंकि enterotoxemia में बस यही इंजेक्शन लगाते हैं हम, इसके अलावा और उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। आप चाहे तो यहाँ पर एक से दो बोतल आप यहाँ पर आरएल पशु को लगाए, बकरी को लगाए और आप उनमें ट्राइबियोटोनोफॉस्फेट मिला दें। तो देखते रहिए हमारे वीडियो को और चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।